Hello friends, welcome to MASTERsTuDyHuB. आज के वीडियो में बात करेंगे UNESCO के बारे में। UNESCO क्या है, इसके क्या कार्य हैं, इसका क्या उद्देश्य है और इसके इतिहास को लेकर के एक एक चीज़ पॉइंट वाइज समझते हुए चलेंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो को लास्ट तक देखिए, वीडियो पसंद आए तो like और शेयर ज़रूर करिए और जितने भी लोग चैनल पर नए जुड़ रहे हैं आप सभी का मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूं। इसी तरह से साथ बने रहिए, साथ जुड़े रहिए और जिन लोगों ने अभी तक चैनल को Subscribe नहीं किया है तो सबसे पहले चैनल को Subscribe कर लें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें जिससे कि मेरे वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नमस्कार दोस्तों, मैं शानू राणा, शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो फ्रेंड्स, आज देखेंगे हम लोग UNESCO के बारे में। तीन चार दिन का फ्रेंड्स बीच में गैप हो गया था, आप लोगों के लिए मैं वीडियो प्रोवाइड नहीं करवा पाया था, जिसके लिए मैं आप लोगों से माफ़ी चाहूँगा। अब से आप लोगों के चैनल पर डेली वीडियो अपलोड होते रहेंगे। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम यहाँ पर यह समझेंगे कि UNESCO की स्थापना क्यों की गई। तो इसकी स्थापना को लेकर के थोड़ा सा हमें विचार करना चाहिए। जैसे कि कोई भी ऑर्गेनाइजेशन है, उसकी स्थापना की जाती है, उसका कोई ना कोई उद्देश्य रहता है और जब हम उसके उद्देश्यों को, उसके कार्यों को अच्छे से समझ लेते हैं तो हमें उस ऑर्गेनाइजेशन को या संगठन को रटने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो फ्रेंड्स, अगर यहाँ पर बात करें कि हम पूरे विश्व की बात करें तो उनमें से बहुत सी विश्व धरोहरें ऐसी मौजूद होती हैं जो ऐतिहासिक होने के साथ-साथ बहुत ही आकर्षक होती हैं। लेकिन क्या फ्रेंड्स, आप लोगों को ये पता होता है कि इन विश्व धरोहरों की जो ठीक से देखभाल नहीं हो पाती है तो इस वजह से ये विलुप्त होती रहती हैं। विलुप्त मतलब या कह लीजिए नष्ट हो जाती हैं। तो UNESCO की स्थापना से पहले ये ऐसा होता था और इन्हीं सब चीज़ों को देखते हुए फ्रेंड्स एक ऐसे संगठन का निर्माण किया गया जिसका नाम रखा गया UNESCO. क्या नाम दिया गया? UNESCO. उम्मीद करता हूँ आप सभी लोगों ने इस ऑर्गेनाइजेशन के बारे में ज़रूर पढ़ा होगा। तो सबसे पहले हम इसकी फुल फॉर्म की बात करते हैं। तो इसकी फुल फॉर्म होती है संयुक्त राष्ट्र शैक्षणिक वैज्ञानिक संग-, सांस्कृतिक संगठन। क्या होती है? संयुक्त राष्ट्र शैक्षणिक वैज्ञानिक सांस्कृतिक संगठन। इंग्लिश में इसको कहा जाता है United Nation Educational Scientific and Cultural Organization. और इसकी फुल फॉर्म फ्रेंड्स, इसकी फुल फॉर्म फ्रेंड्स Exams में बहुत पूछी जाती है, तो अच्छे से आप लोग इसको याद कर लें। UNESCO जो है फ्रेंड्स, ये संयुक्त राष्ट्र का ही एक घटक माना एक घटक है और संयुक्त राष्ट्र जिसको United Nation कहते हैं और जिसको लेकर के मैंने एक वीडियो भी आप लोगों के लिए बनाई थी। तो जिन लोगों ने United Nation का वीडियो ना देखा हो तो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे दिया है, आप लोग वहां से जाकर ज़रूर देख लें। UNESCO एक ऐसा संगठन है जो विश्व में शांति बनाए रखने के लिए बहुत ज़रूरी है। UNESCO विश्व की बहुत आकर्षक चीज़ों का संरक्षण करता है। इसके कुल सदस्य देशों की बात की जाए जो इसकी मेंबर कंट्रीज़ हैं तो 193 हैं। कितनी है? 193 हैं। और जिनमें से इसके 11 सहयोगी देश हैं और 2 पर्यवेक्षक देश हैं। कौन-कौन से हैं? 11 सहयोगी देश हैं 193 कंट्री में से और 2 पर्यवेक्षक कंट्रीज़ हैं। UNESCO के अध्यक्ष हैं आंद्रे अज़ोले। कौन है? आंद्रे अज़ोले। और UNESCO का मुख्यालय है फ्रांस की कैपिटल पेरिस में है। कहाँ पर है? फ्रांस की कैपिटल पेरिस में। अब, अब फ्रेंड्स यहाँ पर हम लोग UNESCO के इतिहास के बारे में समझेंगे। तो जब फ्रेंड्स विश्व युद्ध चल रहा था, वर्ल्ड वॉर चल रहा था, तो ये 1942 की बात है। कब की बात है? 1942।
उस टाइम पर क्या हुआ था, जो वर्ल्ड था, पूरा विश्व था, ये दो भागों में बट गया था। कौन-कौन से दो भाग हुए थे इसके? मित्र राष्ट्र और धुरी राष्ट्र। कौन-कौन से थे? मित्र राष्ट्र और धुरी राष्ट्र। मित्र राष्ट्र में कौन-कौन देश, कौन-कौन से देश आते थे? ब्रिटेन, अमेरिका, रशिया, फ्रांस, ये देश आते थे। और ध्रुवी राष्ट्र में बात करें तो ये पूरा यूरोप आता था इसमें। तो फ्रेंड्स, जब विश्व युद्ध चल रहा था, वर्ल्ड वॉर चल रहा था, तो इसमें क्या हुआ था, विश्व में बहुत सारी ऐसी धरोहरें थीं जो कि नष्ट होने लगी थीं। और इसी को देखते हुए मित्र राष्ट्र के जो शिक्षा मंत्री हुआ करते थे, मित्र राष्ट्र देशों के जो सभी शिक्षा मंत्री थे, उन लोगों ने एक बैठक बुलाई थी यूनाइटेड किंगडम में, यानी कि ब्रिटेन में एक बैठक बुलाई थी 1945 में। ये एक अधिवेशन बुलाया था और इस अधिवेशन में एक प्रस्ताव रखा था। क्या रखा था? एक इसी अधिवेशन में एक प्रस्ताव रखा था। अगर बात की जाए कि इस अधिवेशन का या इस मीटिंग का क्या नाम रखा था, तो इस मीटिंग का नाम था conference of allied ministers of education. ये इस मीटिंग का नाम रखा गया था और इस मीटिंग में 44 कंट्रीज़ ने पार्टिसिपेट किया था। इस मीटिंग का उद्देश्य जो था फ्रेंड्स, इसमें युद्ध में जो होने वाली तबाही होती थी उसको रोकना था और इसके लिए एक ऐसे संगठन का निर्माण करना था जिससे कि दुनिया में, पूरे विश्व में अमन और शांति बनाए रखी जा सके। और इसीलिए इस मीटिंग में एक ऐसे संगठन का प्रस्ताव रखा गया था। और इस मीटिंग के प्रस्ताव में एक ऐसे संगठन के निर्माण की बात की गई जो शिक्षा, साहित्य, शांति के क्षेत्र में काम करे। और इस मीटिंग के बाद सैंतीस देशों ने मिल सैंतीस देशों ने मिलकर इसकी स्थापना की। कितने देशों ने मिलकर? सैंतीस देशों ने। और 16 नवंबर 1945 को UNESCO के संविधान पर हस्ताक्षर किए गए और 4 नवंबर 1946 को इसको लागू किया गया। तो यहाँ पर फ्रेंड्स, जो इसकी UNESCO की स्थापना है, इसको लेकर के बहुत ही डाउट रहता है स्टूडेंट्स में। तो यहाँ पर फ्रेंड्स, UNESCO की जो स्थापना है ये 16 नवंबर 1945 को ही हो चुकी थी, इसके संविधान पर हस्ताक्षर हो गए थे, लेकिन इसने कार्य अपना शुरू नहीं किया था, ये एक साल के बाद किया था 4 नवंबर 1946 को। तो अपने कार्य की यानी कि कार्य करना स्टार्ट किया था ये 4 नवंबर 1946 को। अब बात करेंगे UNESCO के कार्य के बारे में कि UNESCO का कार्य क्या है। UNESCO विश्व भर में ऐसे स्थानों की खोज करता है जो मानव के लिए महत्वपूर्ण होते हैं, चाहे वो प्राकृतिक हो या मानव हो, मानव द्वारा हो, इन स्थलों को, स्थानों को आगे बढ़ाने का कार्य UNESCO का होता है। और, और इनको संरक्षण प्रदान करने का काम भी किसका होता है? ये UNESCO का ही होता है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर यह कहा जा रहा है कि कोई भी स्थान है या इमारत है या झील, झरने, कुछ भी है जो प्रकृति की देन है या मानव के द्वारा बनाए गए हैं, उनकी देखरेख करना ये UNESCO का काम होता है। UNESCO इन स्थानों को अंतर्राष्ट्रीय संधि और कानून की मदद से संरक्षण प्रदान करता है। UNESCO बहुत से ऐसे शैक्षिक कार्यक्रम करता है, आप सभी लोग जानते होंगे, जैसे कि अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस, और इसका आयोजन जो किया जाता है ये 8 मार्च को किया जाता है हर साल। ये कार्यक्रम जो होता है ये महिलाओं को बढ़ावा देने के लिए किया जाता है और इस कार्यक्रम का आयोजन कौन करता है? UNESCO ही करता है। तो फ्रेंड्स, अभी कुछ ही दिनों पहले की बात है कि एक UNESCO ने एक जागरूकता एक कार्यक्रम चलाया था जिसका नाम था हेलो कॉस्ट। क्या नाम था? हो कॉस्ट ये नाम था, मैं लिख कर बता देता हूँ, होलो कॉस्ट। ये एक जागरूकता एक कार्यक्रम था UNESCO का। इस कार्यक्रम में क्या था फ्रेंड्स, इसमें जो पढ़ने वाली जो चीज़ें हैं, वस्तुएं हैं, उनके इस्तेमाल करने के लिए ये बांटता था UNESCO. जो निजी संस्थानें हैं उनको प्रशिक्षण के लिए ये वहाँ पर ऐसी वस्तुओं को बांटता था जो पढ़ाई लिखाई से संबंधित सामग्री होती थी। UNESCO दुनिया में जलवायु परिवर्तन होने की समस्या पर भी जागरूकता फैलाता है और एक प्रोग्राम इसका चलता है UNESCO का, जिसका नाम है मैन एंड बायोस्फीयर प्रोग्राम। क्या नाम है? Man and the biosphere programme. ये प्रोग्राम जो है जलवायु परिवर्तन की निगरानी रखता है और इससे निपटने का उपाय भी खोजता है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर UNESCO जो है ये जलवायु परिवर्तन पर भी अपना कार्य करता है। जो विश्व की धरोहरें हैं उनको संरक्षण देने के साथ-साथ ये भी कार्य करता है। अब यहाँ पर बात करेंगे फ्रेंड्स कि भारत की कितनी साइट्स इसमें शामिल हैं, कितनी धरोहरें शामिल हैं इसमें UNESCO में। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर अब तक भारत की टोटल 38 धरोहरें इसमें शामिल हो चुकी हैं। अगर रिसेंटली बात की जाए तो अजरबैजान में बाकू में, अजरबैजान की कैपिटल है जो फ्रेंड्स बाकू, यहाँ पर UNESCO का एक तैंतालीसवां सत्र हुआ था, फोर्टी थ्रीवां सत्र हुआ था ये यहाँ पर बाकू में। और यहीं पर जयपुर को, जो पिंक सिटी जिसको हम लोग कहते हैं, जयपुर को इसमें UNESCO की विश्व धरोहर स्थल के रूप में इसको शामिल किया गया है। तो फ्रेंड्स, जयपुर की अगर बात करें कि जयपुर जो सिटी है इसकी स्थापना किसने की थी, तो जयपुर सिटी की स्थापना की थी एक सवाई राजा थे जयसिंह द्वितीय, इन्होंने जयपुर सिटी की स्थापना की थी और इसी जयपुर को इसमें UNESCO की विश्व धरोहर स्थल में शामिल किया गया है। तो फ्रेंड्स, ये था आज का वीडियो UNESCO के ऊपर। वीडियो कैसा लगा आप लोग मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, नए क्वेश्चन के साथ। जय हिंद।